दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं रोजा और बॉम्बे फिल्म के जरिए 90 के दशक में पूरे इंडिया में नाम बनाने वाले एक्टर arvind swamy की। प्रेजेंट ऑडियंस इनको thani oruvam, dhruva और बोगन जैसी फिल्मों के लिए जानती होगी, लेकिन मैं आपको बता दूं arvind swamy 90 के दशक के एक ऐसे एक्टर हैं जिनमें उस दौर में पैन इंडिया सुपरस्टार बनने की छवि साफ तौर पर देखी जा सकती थी। सन 1992 में मणिरत्नम की मूवी रोजा और साल उन्नीस सौ पचानवे में बॉम्बे के रिलीज होते ही अवार्ड्स की लाइन लग गई। arvind swamy की एक्टिंग की भी काफ़ी तारीफ हुई और महज दो फिल्मों से ही इनकी गिनती तमिल सिनेमा के टॉप एक्टर्स के तौर पर होने लगी। लेकिन इनकी कुछ गलतियां और एक हादसे की वजह से इनका कैरियर पूरी तरह से डगमगा गया और मजबूरन इनको thani oruvam, dhruva और बोगन जैसी फिल्मों में सेकंड लीड रोल करने पड़े। वीडियो के साथ बने रहें, आज हम arvind swamy की पूरी जर्नी पर चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं, ये वीडियो हमारी सीरीज अंडररेटेड हीरोज का पहला एपिसोड है। इस सीरीज में हम अल्लू अर्जुन, महेश बाबू, जूनियर एनटीआर और रामचरण जैसे पैन इंडिया सुपरस्टार की बात बिल्कुल भी नहीं करेंगे। इस सीरीज में हम विष्णु विशाल, अरुण विजय, जीवा, आर्या और सुदीप किशन जैसे उन एक्टर्स की बात करेंगे जो सालों से बेहतर काम करते आ रहे हैं, लेकिन उनको वो पहचान नहीं मिली जिसके वे असली हकदार हैं। तो दोस्तों, हमें सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो के साथ बने रहिए। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया, arvind swamy मेनली एक तमिल एक्टर हैं। इसके अलावा इन्होंने कुछ मलयालम, तेलुगु और हिंदी फिल्मों में भी काम किया है। ये एक एक्टर के अलावा मॉडल, टीवी होस्ट, एंटरप्रेन्योर और एक हाईली सक्सेसफुल बिजनेसमैन भी हैं। इनका जन्म 18 जून साल 1970 को तिरुचि, तमिलनाडु में हुआ। इनका जन्म एक बेहद ही संपन्न परिवार में हुआ। इनके पिता का नाम है वी डी स्वामी, जो कि अपने दौर के एक बहुत बड़े उद्योगपति थे। वहीं इनकी माता श्री का नाम है सी वी एस वसंता, जो कि एक भरतनाट्यम की डांसर थीं। दोस्तों, arvind swamy का ज़्यादातर बचपन चेन्नई में बीता। यहीं के शिष्या स्कूल से इन्होंने अपनी शुरुआती पढ़ाई पूरी करी। इसके बाद इन्होंने चेन्नई के one of the top school Don Bosco matriculation higher secondary school से अपनी इंटरमीडिएट तक की पढ़ाई पूरी करी। साल उन्नीस सौ सत्तासी तक इन्होंने अपनी स्कूलिंग पूरी कर ली। इसके बाद इन्होंने लॉयला कॉलेज ऑफ चेन्नई से अपना बीकॉम पूरा किया। इसके बाद मास्टर्स करने के लिए arvind swamy को यूनाइटेड स्टेट्स भेजा गया। वहां के वेक फॉरेस्ट यूनिवर्सिटी से इन्होंने इंटरनेशनल बिजनेस की डिग्री पूरी करी। पिता बिजनेसमैन थे, इसलिए इनको बिजनेस में ही धकेला जा रहा था। arvind swamy ने उस दौरान बिजनेस से मास्टर्स तो कर लिया, लेकिन एक्चुअल में वे एक डॉक्टर बनना चाहते थे। ये लॉयला कॉलेज की एक थिएटर सोसाइटी से भी जुड़े रहे, जिसमें इनको ज़्यादा तवज्जो नहीं दिया जाता था। दूसरी ओर ये मॉडलिंग भी कर रहे थे और कई एड फिल्म्स भी कर चुके थे। एक एडवर्टाइजमेंट के दौरान दिग्गज डायरेक्टर मणिरत्नम की नज़र इन पर पड़ी और इनको मीटिंग के लिए बुलाया गया। मणिरत्नम ने इन्हें थलापति फिल्म ऑफर करी, जिसमें तमिल के सुपरस्टार रजनीकांत और मलयालम के सुपरस्टार ममूटी एक साथ काम कर रहे थे। इन्होंने तुरंत ही फिल्म साइन करी और फिल्म में arvind swamy एक कलेक्टर के रोल में थे। अगले ही साल मणिरत्नम ने इन्हें रोजा फिल्म में बतौर लीड हीरो साइन कर लिया।
ए आर रहमान के म्यूजिक और मणि रत्नम के डायरेक्शन से सजी इस फिल्म को तमिल के साथ साथ हिंदी में भी डब किया गया। फिल्म को पॉजिटिव रिव्यू मिले और arvind swamy की परफॉर्मेंस की काफ़ी तारीफ हुई। फिल्म सक्सेसफुल रही और इस फिल्म को ढेरों अवार्ड्स मिले। इसके तुरंत बाद इन्होंने डैडी फिल्म के जरिए मलयालम इंडस्ट्री में भी अपना डेब्यू कर लिया। साल उन्नीस सौ तिरानवे और चौरानवे के बीच ये तीन चार फिल्मों में नजर आए। वहीं साल उन्नीस सौ पचानवे में एक बार फिल्म मणि रत्नम ने इनको बॉम्बे फिल्म में बतौर लीड हीरो साइन किया। ए आर रहमान ने फिल्म का म्यूजिक दिया और फिल्म के गाने ऑलरेडी चार्टबस्टर हो चुके थे। रोजा के सफलता के बाद इस फिल्म से भी लोगों को खूब उम्मीदें थीं। फिल्म को हिंदी, तेलुगु, तमिल और मलयालम में सेम टाइटल के साथ डब करके रिलीज किया गया। फिल्म की खूब तारीफ हुई और ये फिल्म अपने समय की तमिल सिनेमा की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई। इसके अलावा फिल्म का हिंदी डब वर्जन भी उस साल की हाईएस्ट ग्रॉसर फिल्मों में शामिल हुआ। रोजा और बॉम्बे फिल्म के बाद arvind swamy पूरे इंडिया का पॉपुलर फेस बन गए। मौनम फिल्म के जरिए इन्होंने तेलुगु इंडस्ट्री में भी अपना डेब्यू कर लिया। कुछ एकाध फिल्मों के बाद साल उन्नीस सौ सत्तानवे में इनकी मूवी मिनसारा कनावु रिलीज हुई। फिल्म में काजोल के साथ साथ प्रभु देवा भी थे। फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट रही, लेकिन arvind swamy इवेंचुअली फिल्म से खुश नहीं थे। इन्हें लगता था कि प्रभु देवा को इस फिल्म में ज्यादा इंपॉर्टेंस दी गई। इसके बाद ये पुदायल फिल्म में नजर आए और एक बार फिर इन्हें यही शिकायत रही। फिल्म की पूरी लाइमलाइट फिल्म के दूसरे हीरो ममूटी सर बटोर ले गए। इन दो फिल्मों में व्यस्त होने की वजह से इनके हाथ से एक बड़ी फिल्म निकल गई। फिल्म थी मणि रत्नम की इरुवर, जिसमें इनकी जगह पर मोहनलाल सर को साइन कर लिया गया। बहरहाल इनकी पॉपुलैरिटी को देखते हुए इनको हिंदी फिल्मों के भी ऑफर मिलने लगे। साल उन्नीस सौ अट्ठासी की मूवी सात रंग के सपने इनकी पहली हिंदी फिल्म थी, जिसे सदी के महानायक अमिताभ बच्चन ने प्रोड्यूस किया था, लेकिन ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर डिजास्टर साबित हुई। इसके बाद arvind swamy इन क्वासा कतरे फिल्म में नजर आए। इस फिल्म ने तेईस करोड़ की कमाई करी और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एवरेज रही। दोस्तों यही फिल्म arvind swamy की आखिरी तमिल फिल्म साबित हुई जिसमें ये बतौर लीड हीरो नजर आए। हालांकि सन दो हज़ार छह में ये शासनम नाम की तमिल फिल्म में बतौर लीड हीरो नजर जरूर आए, लेकिन मैं आपको बता दूं ये मूवी arvind swamy की साल उन्नीस सौ नब्बे की डिलेट फिल्म थी और ये फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह से फ्लॉप हुई थी। ये सन दो हज़ार में बॉलीवुड की मूवी राजा को रानी से प्यार हो गया फिल्म में नजर आए। दोस्तों इस फिल्म में बॉम्बे फिल्म की हिट जोड़ी arvind swamy और मनीषा कोइराला को दोबारा कास्ट किया गया। इसके बावजूद ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रही। arvind swamy ने अपनी चॉइसेस से कुछ इस तरह की फिल्में कर ली जिससे इनका करियर पूरी तरह से डगमगा गया। इन्होंने फिल्मों से ब्रेक लिया और बिजनेस में उतर आए। ये अपने पिता वी डी स्वामी एंड कंपनी के डायरेक्टर बन गए। ये लगातार international trade and construction business से जुड़े रहे।
आगे चलकर ये इंटरप्रो ग्लोबल कंपनी के प्रेसिडेंट बन गए। इसके अलावा ये प्रो लीज इंडियन कंपनी के चेयरमैन एंड मैनेजिंग डायरेक्टर भी बने। सन 2000 से 2005 के बीच ये सफल बिजनेसमैन के तौर पर उभर कर सामने आए। सन 2005 में इनका एक मेजर एक्सीडेंट हो गया और इनकी रीढ़ की हड्डी में काफी गहरी चोट लगी। कई सालों तक इनका पैर पैरालाइज रहा और 6 से 7 सालों तक इनका इलाज चलता रहा। ट्रीटमेंट के बाद मणि रत्नम ने इन्हें एक बार फिर मौका दिया। इन्होंने मणि रत्नम की मूवी काडल से अपना कमबैक किया, लेकिन ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर डिजास्टर रही। हालांकि इस फिल्म के जरिए लोगों ने arvind swamy को नोटिस किया और इनको फिल्मों के ऑफर मिलने लगे। इस बुरे फेस में एक्टर जयम रवि का इनको शुरुआती साथ मिला। ये जयम रवि के साथ थानी ओरवम और बोगन जैसी फिल्मों में काफी इंपॉर्टेंट रोल में नजर आए और इन फिल्म में इनको काफी ज्यादा पसंद भी किया गया। अपने करियर के दूसरी पारी में ये ध्रुवा, भास्कर ओरु रास्कल और चेक्का चुनता वानम जैसी कई फिल्मों में नजर आए। 2021 में भी इनके पास कई प्रोजेक्ट्स हैं। अब देखना होगा कि रोजा और बॉम्बे वाला जादू arvind swamy दोबारा कर पाते हैं या नहीं। बात करें इनके मैरिटल स्टेटस की तो मैं आपको बता दूं इनकी शादी साल उन्नीस सौ चौरानवे में गायत्री रमा मूर्ति से हुई थी। इस शादी से इनको एक बेटी है अधीरा स्वामी और एक बेटा है रुद्र स्वामी। लेकिन बाद में इनका डिवोर्स हो गया और इन्होंने 2012 में अपर्णा मुखर्जी से शादी करी है। तो दोस्तों ये रहा arvind swamy पर हमारा एक डेडिकेटेड वीडियो। आपको arvind swamy कैसे लगते हैं आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। साथ ही साथ नेक्स्ट अब आप किस एक्टर के बारे में जानना चाहते हैं ये भी नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।